बिना किसी झारा, बिना किसी मेहनत, सिर्फ एक कप चना दाल से आज हम बनाने वाले हैं मार्केट में मिलने वाली हज़ारों रुपए किलो की बहुत ही शानदार मिठाई। ये देखिए, ऐसे लग रहा है ना ये बूंदी घर में कितनी बारीक बूंदी कैसे छानी है। तो आज मैं आपको सारे सीक्रेट बताने वाली हूँ और बहुत आसान तरीका शेयर करने वाली हूँ मोतीचूर के लड्डू घर में बनाने का। देखिए कितने टेस्टी, कितने रसीले बने हैं, एकदम बढ़िया परफेक्ट तरीके से मैं आज आपको एक्सप्लेन करूंगी ताकि आप भी इन त्योहारों में अपनी फैमिली के लिए बहुत ही स्वादिष्ट लड्डू देसी घी के घर में बना सकें, वो भी सिर्फ एक कप चना दाल से। तो देखिए ये मैंने सिर्फ एक कप के करीब चना दाल ली है। यहाँ मैंने टाटा संपन्न की ली है, ऑर्गेनिक चना दाल है, ये ज़्यादा हेल्दी होती है, बस इसलिए आप कोई भी चना दाल ले सकते हैं। और इसको मैंने पाँच से छः घंटे के लिए भिगो के रखना है, तो मैंने पहले ही भिगो के रखी थी। और देखिए भिगो के रखने से क्या होता है, एक कप का डेढ़ दो कप हो जाता है, इतनी ज़्यादा फूल जाती है, क्वांटिटी जस्ट डबल हो जाती है। बहुत अच्छे से ये फूल चुकी है, देखिए ऐसे तोड़ रहे हैं तो टूट जा रही है। अब क्या करना है, इसको अच्छे से दो से तीन बार मैंने पहले ही धो के रखा है, तो इसका सारा पानी निकाल देंगे, पूरी तरीके से इसको ड्राई कर देंगे। और उसके बाद इसको थोड़ा-थोड़ा करके हम आ, मिक्सी के जार में इसको ब्लेंड करेंगे, यानी कि पीसेंगे। और दरदरा पीसना है हमको, यहाँ फाइन नहीं करना है, दरदरा पीसना है। थोड़ा सा खड़ा खड़ा सा होता है ना दरदरा, वैसा वाला, बिल्कुल फाइन नहीं करना है क्योंकि हमको बिल्कुल ज़ीरो नंबर की बूंदी बनानी है, जो मोतीचूर के लड्डू में होती है ना, बिल्कुल वही वाली। रक्षाबंधन आ रहा है, जन्माष्टमी आ रही है, लगातार त्यौहार आने वाले हैं, आप बिल्कुल ये रेसिपी बहुत आसान तरीके से बना सकते हैं। आधे घंटे में ये बन के रेडी भी हो जाएगी। और जितनी देर में आप लड्डू बांधेंगे ना, उतनी देर में तो बच्चे इसको खा के भी ख़त्म कर देंगे। देखिए मैंने कितनी दरदरी इसको ग्राइंड की है, बहुत ज़्यादा फाइन नहीं करना है। और इसी तरीके से देखिए मैंने बाकी की भी जितनी हमारी चना दाल थी सबको इसी तरीके से दरदरा। अब बीच-बीच में आपको चना दाल के पीसेस भी दिखेंगे तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, वो बाद में अपने आप ही पिस जाएंगे। तो देखिए बिना पानी के हमने पीस के रखी है। अब यहाँ मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा शुद्ध देसी घी लिया है। मिठाई बना रहे हैं तो रिफाइंड में तो बनाएंगे नहीं, और मोतीचूर के लड्डू तो देसी घी के ही अच्छे लगते हैं, तो बस इसीलिए यहाँ पे मैंने बहुत कम क्वांटिटी में घी लिया है। जितना ये एब्जॉर्ब करते जाएंगे उतना मैं ऐड कर दूंगी बाद में। तो देसी घी है इसलिए मैंने थोड़ा ही डाला है यहाँ पे। और इस तरीके से देखिए मैं कैसे हाथ से दबाते हुए पतला पतला फैट फ्लैट करते हुए इसको देसी घी में अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लूँगी। इसको क्रिस्पी नहीं करना है, बस अच्छे से फ्राई करना है, एक अच्छा सा हल्का क्रंच आ जाए बस उतना ही। बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है, बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है। बाहर की लेयर इसकी कुरकुरी हो जाएगी, अंदर से ये सॉफ्ट ही रहने चाहिए।
तभी हमारे रसीले, चमकदार, चटकारेदार लड्डू बनके तैयार होंगे। और देखिए बिना किसी झारा वैसे बूंदी बनाते कितनी मेहनत, कितने बर्तन निकलते, फटाफट से देखिए ऐसे लग रहा है बिस्किट तले जा रहे हैं। तो इसी तरीके से देखिए हल्का सा कलर आया, बस इसी स्टेज पे निकाल लेंगे। और इसी तरीके से आपको सारे हमने जितनी भी हमारा दाल का बैटर है सबको इसी तरीके से फ्राई करना है। पहले गैस का फ्लेम बहुत हाई किया किया था, जब हमने इनको डालना शुरू किया तो गैस का फ्लेम लो कर देंगे। एक एक करके मैंने सारे फ्राई कर लिए हैं और देखिए सब फ्राई हो चुके हैं। अब करना क्या है, इनको ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के लिए इनको क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा सा ऐसे तोड़ देंगे और फिर इनको पाँच सात मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। जब तक तोड़ेंगे अपने आप ही ऐसे ही ठंडे हो जाएंगे। और जब ये ठंडे हो जाएंगे तो तब हमको क्या करना है, इसको मिक्सी के जार में दरदरा ग्राइंड करना है। फिर से मैं बोलूँगी दरदरा, बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं बनाना है, बहुत ज़्यादा खड़ा नहीं रखना है, दरदरा रखना है। जैसे हमारी बूंदी होती है ना, बिल्कुल वैसे ही। तो बस जैसे ही हल्के ठंडे हो जाएंगे हम इनको पीस लेंगे। तब तक हम क्या करेंगे, इनको तोड़ तोड़ के रखते जाएंगे, जो इनको ठंडे होने में मदद करेगा। और जब तक ये ठंडे होंगे हम बना लेंगे लड्डुओं की आगे की तैयारी। तो उसके लिए क्या बनाना है, हमें बनाना है चाशनी। चाशनी हमें कैसी बनानी है देखिए, सबसे पहले एक कढ़ाई या पैन ले लें, उसमें मैंने आधा कप पानी डाला है। बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, आधा कप पानी डाला है। मोतीचूर के लड्डू की जो चाशनी होती है उसके हिसाब से बता रही हूँ। और उसमें एक कप के करीब यहाँ पे मैंने चीनी डाली है। तो जितनी चीनी लेंगे उसका जस्ट हाफ पानी लेना है। तो और इसको अच्छे से मेल्ट होने देंगे। अब जो इसकी चाशनी बनती है ये कोई एक तार दो तार की नहीं बनती। ये चाशनी जो बनती है वो हल्की चिपचिपी चाशनी बनती है। बस चिपचिपी होनी चाहिए, मतलब एक तार बनने वाला हो, बना ना हो, उसी समय पे बंद कर देना। यहाँ पे मैंने क्रश की हुई इलायची भी मिला दी है, एक बहुत अच्छा सा फ्लेवर देने के लिए। तो बस देखिए इसको इसी तरीके से बीच-बीच में चलाते हुए अपनी चाशनी बना, बना लेंगे हम यहाँ पे। जब तक हमारी चाशनी बन रही है तब तक हम क्या करेंगे, वो जो हमारे ये जो लड्डू का ये जो मिक्सचर हमने रेडी किया है ठंडा हो चुका है, इसको एक साथ नहीं पीसना है। अब याद रखिएगा, इसको ब्लेंडर का जार कितना भी बड़ा छोटा हो, आपको थोड़ा-थोड़ा करके पीसना है। अब देखिए मैंने पीस लिया है और मैं दिखाती हूँ मैंने कितना दरदरा पीसा है। मैं थोड़ा जूम करके आपको दिखाती हूँ, आपको ज़्यादा क्लियर दिखा होगा कि हमको दरदरा ही पीसना है इसको। अब देखिए सारा पीस के रखा है, मैं अभी आपको और करीब से दिखा देती हूँ तो ताकि आपको लड्डू बनाते समय मदद हो। अब देखिए ऐसे लग रहा है ना, इतनी बारीक बूंदी किसने कौन से झारे से निकाली गई है और घर पे कैसे निकाली, आप भी बना सकते हैं। तो हमारी ये बूंदी बनके तो तैयार है। चलिए देख लेते हैं चाशनी के हाल क्या है।
जैसे ही हमारी चाशनी गाढ़ी चिपचिपी हो जाएगी, मतलब तार ना बने हो, वैसे ही हमको गैस का फ्लेम बंद कर देना है। लेकिन उससे पहले अभी हमारी चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है, इसमें देखिए कितना अच्छा झाग बन रहा है। यहाँ पे मैंने थोड़ा फूड कलर डाल दिया, लड्डू बना रहे हैं उनका कलर तो देना है ना, तो यहाँ पे मैंने ऑरेंज फूड कलर डाला है। अब साथ ही साथ हम क्या करेंगे, यहाँ पे चाशनी बनती है तो वो शुगर के वाइट वाइट क्रिस्टल बन जाते हैं, तो ऐसा ना हो उसके लिए मैंने यहाँ पे कुछ बूंदें नींबू की डाल दी हैं। पाँच छः बूंद नींबू का रस डालने से वो क्रिस्टल नहीं बनेगी जो हमारी शुगर है उसलिए। तो बस चाशनी अच्छी बन गई है, अच्छी गाढ़ी चिपचिपी चाशनी बन गई है, एक तार की चाशनी नहीं बनानी है। अब फटाफट से क्या करेंगे, यहाँ पे गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है और जितनी भी हमने बूंदी बनाई है अपनी इसमें डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि कि जितनी भी बूंदी है वो अच्छे से चाशनी को एब्जॉर्ब कर ले और थोड़ी फूल जाए, तो खिली खिली सी बूंदी बन के तैयार हो जाएगी हमारी। देखिए बन गया ना हमारा मोतीचूर के लड्डू का मिक्सचर। अभी से मुंह में पानी आ रहा है, बहुत टेस्टी बन के तैयार हुए थे, होते हैं ये। और यकीन मानिए आधा घंटे में आप पूरा रेडी कर लेंगे, फटाफट से लड्डू बांध लेंगे। तो त्यौहार है, रक्षाबंधन है, राखी पे अपने हाथ से ये चटकारेदार लड्डू बनाइए और सर सबको सरप्राइज़ करिए। बहुत अच्छी देखिए बूंदी कितनी फूल गई है यहाँ पे और लग रही है ना बिल्कुल मोतीचूर के लड्डू की बूंदी जो बिल्कुल ज़ीरो नंबर की होती है, बिना किसी झारे बिना किसी मेहनत के। अब यहाँ पे डाल देंगे मगज के बीज, यानी कि खरबूजे के बीज, आप जो भी बोलते हो इसको इसमें ऐड कर देंगे, क्योंकि मोतीचूर के लड्डू में तो यही पड़ता है ना। आप चाहें तो ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं, ऊपर से वो सिल्वर वर्क भी लगा सकते हैं, बेस्ड ऑन अवेलेबिलिटी। कभी-कभी क्या होता है ये सब चीज़ें अवेलेबल नहीं होती हैं आसानी से, तो जो चीज़ें घर में है ना बस उनसे ही बनाएंगे और फटाफट से देखिए बांध लेंगे। बैटर को मैंने थोड़ी देर के लिए ढक दिया था, मिक्स करने के बाद मुश्किल से पाँच सात मिनट के लिए वैसे ही ठंडा होने दिया था, उससे बूंदी थोड़ी और फूल गई और खिली खिली हो गई। उसके बाद मैंने लड्डू बांधना शुरू किया है। तो बस फटाफट से अपने सारे लड्डू तैयार कर लेंगे और इनका स्वाद लेंगे। तो देखिए थी ना एकदम आसान रेसिपी, बिना किसी मेहनत के बिना किसी झारे के आपने इतनी परफेक्ट मोतीचूर के लड्डू की बूंदी घर में बना ली, वो भी बिल्कुल आसान तरीके से। I hope आपको ये रेसिपी और ये ट्रिक पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो, मेहनत अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा मुझे और मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए। तो देखिए मैं तो चली इन लड्डुओं का आनंद लेने, आप कमेंट करके बताना मत भूलिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you.